दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, अभी रिसेंटली एलआईसी ने एक Revival Campaign लॉन्च किया है, जिसके तहत अगर आपकी कोई एलआईसी की पॉलिसी बंद है उसे आप चालू करवा सकते हैं और उसे अगर आप चालू करवाते हैं तो उसमें आपको लेट फीस के अंदर डिस्काउंट दिया जाएगा। दोस्तों, Revival Campaign में लोगों का जो सबसे मेन बड़ा डाउट होता है वो होता है कि उनकी पेनल्टी माफ़ होगी। जी नहीं दोस्तों, Revival Campaign में पेनल्टी पूरी माफ़ नहीं होती है। यहाँ पे जो भी आपकी पेनल्टी होती है, लेट फीस होती है, उसमें कुछ कंसेशन दिया जाता है। तो ये Revival Campaign 17 अगस्त से स्टार्ट हुआ है और ये Revival Campaign काफ़ी लंबा चलेगा, जो चलेगा आपका 21 अक्टूबर तक। तो अगर आपकी कोई भी एलआईसी की पॉलिसी है या फिर आप एजेंट हैं, एडवाइज़र हैं और आपके कस्टमर की कोई पॉलिसी है उसे आप रिवाइवल करवाना चाहते हैं तो इस कैंपेन के तहत आप करवा सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे अगर आप किसी बंद पॉलिसी को, जिसको कहते हैं लैप्स पॉलिसी, इसे अगर आप चालू करवाना चाहते हैं तो उसको करवाने के लिए आपको कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट पूरी करनी होती है। वो होती है सबसे पहला एक फॉर्म आपको फिल करना होता है जिस जिसे हम DGH फॉर्म कहते हैं, या फिर आप एक तरीके से जिसे personal statement regarding health form भी कहते हैं, जिसका नंबर होता है 680। इसी तरीके से और भी एक फॉर्म होता है 720 और भी अदर है। तो ये जो 680 फॉर्म कैसे फिल किया जाता है ये मैं आज आपको इस video में बताऊंगा। तो 680 नंबर फॉर्म कब फिल किया जाता है, वो फिल किया जाता है जो भी पॉलिसी होल्डर की अगर उम्र 18 प्लस है तो DGH का 680 नंबर फॉर्म फिल किया जाएगा। तो आज इस video में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से ये 680 नंबर फॉर्म आपको फिल करना है। दोस्तों, ये फॉर्म रिसेंटली अभी नया आया है, पहले का जो फॉर्म था उसमें से एक दो कॉलम यहाँ पे हटा दिए गए हैं। तो ये जो 680 फॉर्म कैसे फिल किया जाता है ये मैं आज आपको इस video में बताऊंगा, तो आइए जानते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shubham Bhati, development officer LIC of India. स्वागत करता हूं आपका। तो सबसे ऊपर यहाँ पे एजेंट का नाम आ जाएगा, जो भी आपके एजेंट हैं उनके एजेंट का नाम आ जाएगा। अगर ये फॉर्म एजेंट खुद भर रहे हैं तो आप अपना नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। फिर आपका जो भी यहाँ पे एजेंसी कोड है वो आपको एजेंसी कोड यहाँ पे इंसर्ट करना है। हम यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे लिख देते हैं रमेश, और यहाँ पे जैसे एजेंसी कोड उनका लिख देते हैं 1 2 3 4 3 4 3, ये आपका ब्रांच कोड हो गया। फिर आपको यहाँ पे डिवीज़न ऑफिस का नाम लिखना है। जैसे डिवीज़न ऑफिस आपको नहीं पता है तो कोई बात नहीं, आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। फिर आपको ब्रांच ऑफिस लिखना है। ब्रांच ऑफिस में या तो आप ब्रांच का नाम लिख सकते हैं, ब्रांच का कोड लिख सकते हैं। जैसा कि एजेंसी कोड के पीछे के जो तीन अक्षर होते हैं वो ब्रांच कोड होता है, तो यहाँ जैसे 343 हम लिख देते हैं। फिर आपका यहाँ पे पॉलिसी नंबर लिखना है, जिस भी पॉलिसी को वापस चालू करवाना है, रिवाइवल करवाना है, वो आपको यहाँ पे लिखना है। अब आपको यहाँ पे कस्टमर का फुल नेम लिखना है। दोस्तों, यहाँ मैं एक डेमो फॉर्म फिल कर रहा हूँ, ये मैं रेड पेन से फिल कर रहा हूँ, लेकिन आपको ये फॉर्म ब्लू पेन से फिल करना है। तो यहाँ पे लाइफ एश्योर्ड का नाम आ जाएगा, जो भी पॉलिसी धारक है, पॉलिसी होल्डर है, उनका यहाँ पे नाम आ जाएगा। उनका नाम जैसे हम यहाँ पे सुरेश कुमार लिख देते हैं। फिर ये क्या है, मेल है, फीमेल है, ट्रांसजेंडर है, तो जैसे ये मेल है। फिर यहाँ पे उनका एड्रेस फिल करना है, एड्रेस हम लिख देते हैं अब आपको यहाँ पे उनकी ईमेल आईडी लिखनी है, जो भी उनकी ईमेल आईडी, अगर ईमेल आईडी अवेलेबल नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अगर आपके पास है तो आप कुछ भी ईमेल आईडी लिख सकते हैं यहाँ पे। फिर आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है। फिर यहाँ पे उनका प्रेजेंट ऑक्यूपेशन आपको लिखना है कि प्रेजेंट ऑक्यूपेशन क्या है, जैसे अभी क्या काम करते हैं। जैसे मान लो अगर कहीं जॉब करते हैं तो यहाँ पे जॉब लिखना है। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड है तो सेल्फ एम्प्लॉयड लिखना है। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो आपको गवर्नमेंट एम्प्लॉय लिखना है। फिर जहाँ पे जिस कंपनी में वो काम करते हैं, जो भी उनके एम्प्लॉयर है, उनका यहाँ पे नाम आएगा। जैसे मान लीजिए आप जॉब करते हैं और जॉब आप करते हैं टीसीएस के अंदर, तो यहाँ पे आपको कंपनी का नाम लिखना है टीसीएस। फिर लेंथ ऑफ सर्विस आपको लिखनी है, कितने टाइम से आप यहाँ काम कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए दो साल से काम कर रहे हैं तो टू इयर्स आ जाएगा। फिर पर्सनल हिस्ट्री, ये सबसे मेन होता है रिवाइवल के अंदर, ये आपको अच्छे से एकदम फिल करना है, इसमें कुछ भी चीज़ आपको नहीं छुपानी है। जैसे अगर आपने कोई पिछले पाँच सालों में किसी डॉक्टर को दिखाया है, या फिर आपने कोई ट्रीटमेंट लिया है, या फिर आप आप हॉस्पिटलाइज हुए हैं, या आपको कोई भी इंजरी हुई है, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन करनी है जो यहाँ पे दी गई है। अगर कुछ भी आपको नहीं हुआ है तो आपको यहाँ पे नो करना है। अगर यहाँ पे आप रिवाइवल करते टाइम कुछ चीज़ छुपाते हैं तो आपको क्लेम में दिक्कत आ सकती है, इसलिए आपको जो भी सच्चाई है वो सारी सच्चाई यहाँ पे आपको लिखनी है। जैसे हमें यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो हम नो कर देते हैं। कोई बॉडी में आपके अगर डिफेक्ट है तो आपको डिफेक्ट लिखना है। कोई इंजरी अगर आपको हुई है तो वो आपको मेंशन करना है। फिर यहाँ पे आपको नो करना है। फिर है आप अगर अल्कोहल ड्रिंक करते हैं, नारकोटिक्स लेते हैं, तंबाकू स्मोकिंग करते हैं तो वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है। अगर कुछ भी नहीं है तो नो करके आप आगे बढ़ सकते हैं। फिर आपके पर्सनल स्टेट ऑफ हेल्थ कैसा है, ये हमारा गुड है, तो यहाँ पे आगे आप गुड पे टिक करके अगेन आप यहाँ पे आपके लिख दीजिए गुड। फिर के ऑप्शन में आपसे पूछा जा रहा है कोई अदर आपने ऑफिस में प्रपोजल, नया प्रपोजल दिया हो, या फिर आपने कोई अदर पॉलिसी इसके साथ रिवाइवल कराई हो तो उसकी आपको डिटेल लिखनी है। आप अगर ये सिंगल पॉलिसी रिवाइवल करा रहे हैं तो आपको नो लिखना है। एल ऑप्शन में पूछा जा रहा है आपने इस पॉलिसी में या कोई अदर पॉलिसी में कभी कोई एक्स्ट्रा प्रीमियम दिया हो, या फिर कोई भी कभी आपका कोई प्रपोजल कैंसिल हुआ हो, आपको एलआईसी ने पॉलिसी देने से मना किया हो, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मेंशन करनी है। अगर नहीं है तो आपको नो लिखना है। फिर यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको यहाँ पे हाइट लिखनी है। हाइट में दोस्तों आपको ध्यान रखना है जो आपने पॉलिसी करवाते टाइम हाइट दी है वही हाइट यहाँ पे आपको लिखनी है। अगर उस टाइम थोड़ी एज कम थी तो मान सकते हैं थोड़ी एज के अकॉर्डिंग आपकी हाइट बढ़ी होगी, लेकिन आपकी एज एवरेज है और उसके बीच में अगर आपकी हाइट बढ़ने लायक नहीं थी तो ऐसे केस में आपको हाइट एग्जैक्ट लिखनी है। बच्चों के केस में हम मान सकते हैं हाइट बढ़ती रहती है, लेकिन एक आइडियल एडल्ट पर्सन के केस में हाइट बढ़ने के चांसेस कम होते हैं। तो यहाँ पे जो भी आपने पॉलिसी करवाते टाइम हाइट दी थी उसके आप आसपास लिख सकते हैं। तो जैसे हमने पॉलिसी करवाते टाइम सपोज़ 170 सेंटीमीटर दिया था तो हम 170 लिख देते हैं। फिर वेट, हम वेट कम ज़्यादा होता रहता है तो वेट आप अंदाज से यहाँ पे लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है जो पॉलिसी के टाइम आपका वेट आपने दिया था वही आपको लिखना है। फिर आपको नीचे आना है। फिर फिफ्थ ऑप्शन पूछा जा रहा है आपने इसके अलावा कोई अदर पॉलिसी रिवाइवल कराई हो इस कंपनी में, एलआईसी में या फिर अदर कंपनी में, तो उसकी आपको डिटेल देनी है। अगर नहीं कराई है तो आपको नो लिखना है। फिर इसके नीचे फीमेल के लिए ये ऑप्शन फिल करना है। अगर रिवाइवल कराते टाइम फीमेल कोई प्रेग्नेंट है तो यहाँ पे आपको मेंशन करना है। तो प्रेगनेंसी के केस में रिवाइवल अटक सकता है, तो यहाँ जैसे हम मेल की भर रहे हैं तो नो लिखना है, और फीमेल के केस में आप भर रहे हैं तो उनकी लास्ट, तो उनकी डेट ऑफ लास्ट डिलीवरी भी लिखनी है। अब दोस्तों यहाँ पे लेडीज़ के केस में डेट ऑफ लास्ट डिलीवरी क्या होगी, जो भी उनका सबसे लास्ट बच्चा होगा उसकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे आपको मेंशन करनी है, क्योंकि वही उनकी लास्ट डिलीवरी डेट होगी। फिर उनके कोई मिसकैरेज हुआ हो, एबॉर्शन किया हो उन्होंने प्रेगनेंसी में, तो वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। फिर इसके अलावा उन्होंने कोई और ट्रीटमेंट लिया हो कुछ, तो उसके बारे में यहाँ पे आपको मेंशन करना है। फिर यहाँ डिक्लेरेशन आपको फिल करना है, जैसे हमने यहाँ पे सुरेश कुमार जी के नाम से भरा था तो यहाँ पे आए सुरेश कुमार। फिर आपको यहाँ पे नीचे रिवाइवल कहाँ पे आप करवा रहे हैं, कौन सी ब्रांच में करवा रहे हैं, तो वहाँ का आपका एड्रेस लिखना है। मान लीजिए आप जोधपुर में रिवाइवल करा रहे हैं तो आप जोधपुर लिख सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे डेट लिखनी है, जैसे हम 21 को करवा रहे हैं और अगस्त के महीने में करवा रहे हैं 2022 में। फिर नीचे आपको सिग्नेचर ऑफ विटनेस में यहाँ पे आपको साइन करवाना है। विटनेस में आपके यहाँ पे एजेंट विटनेस बन सकते हैं या फिर कोई एलआईसी के स्टाफ आपके विटनेस बन सकते हैं, जैसे डीओ है, वहाँ पे जो रिवाइवल करने वाले हैं वो भी कर सकते, अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं लगती है आपके केस में तो वो भी यहाँ पे कर सकते हैं, लेकिन बेटर ये रहता है आप एजेंट से ही विटनेस करवाएं। फिर आपको आपके साइन यहाँ पे करने हैं, जैसे हमने किया है सुरेश। अगर पॉलिसी धारक इलिटरेट है, मतलब अनपढ़ है और उनको ये सब फॉर्म पढ़ना नहीं आता है, तो ऐसे केस में जो भी डिक्लेरेंट है, जैसे आप, आप एजेंट है और आप ये फॉर्म उनके बिहाफ पे फिल कर रहे हैं, या फिर आप जो भी डिक्लेरेंट है जो भी उन्हें ये पढ़ के समझा रहा है फॉर्म, उनके आपको यहाँ पे नाम, एड्रेस और साइन करवाना है। तो दोस्तों ये था हमारा Revival Form 680। इस फॉर्म के साथ और भी डॉक्यूमेंट्स आपको देने पड़ेंगे, वो है एक आपको फॉर्म के साथ केवाईसी भी देना पड़ेगा। केवाईसी में या तो आप Aadhaar card, PAN card, driving licence कुछ भी दे सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई मेडिकल रिक्वायरमेंट आती है आपकी एज की और सम एश्योर्ड के अकॉर्डिंग, तो वो भी आपको फुलफिल करनी पड़ेगी। और सबसे मेन इसमें आपको एक कोविड क्वेश्चनर आता है, वो भी फिल करके साथ में देना पड़ेगा, जिसमें आपको कोविड की डिटेल्स फिल करनी पड़ेगी। अगर आपको पहले कभी कोविड हुआ उसके बारे में, या फिर आपने कोई वैक्सीन लगाई है तो उस वैक्सीन की डिटेल्स आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको इस वीडियो से नॉलेज मिला होगा। अगर आपको इसमें कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मैं आपकी पूरी सहायता करूंगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड अपने फ्रेंड्स एंड कलीग्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नहीं हुए तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Okay friends, thank you.